इस वीडियो में हम आपको बताएंगे साड़ी से बहुत ही सुंदर सी चीज़ बनाना जो आप रेगुलर बेसिस पे यूज कर सकते हैं। और आपको इसके लिए लेना है जो लेस वाली साड़ी होती है ना, वो ले लेना है। कोई भी आपकी साड़ी हो जिसमें लेस लगी हो और उसमें कट फट लग गया हो जिसे आप पहनते नहीं हो, वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने लिए एक साड़ी, इसमें काफ़ी चौड़ा वाला बॉर्डर लगा है, तो बहुत ही सुंदर सा हम आपको इसका यूज करना बताएंगे। ये देखिए बहुत ही सुंदर सा इसमें बॉर्डर लगाया है और इसको हम पहनते नहीं हैं तो हम इसका reuse करेंगे आज। तो इस तरीके की आपके पास ही बहुत सारी साड़ियाँ होंगी जिनका आप reuse कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसकी जो लेस है ना, इसको निकाल लेंगे। अगर आपके पास पतली लेस भी हो ना तो वो आप निकाल सकते हैं इसके लिए। ये देखिए बहुत ही आसानी से कच्ची बड़े-बड़े टाँके डले रहते हैं ना, तो हाथ से ही ये निकल गई है। ये देखिए साड़ी को अलग कर देते हैं। ये देखिए कितनी मतलब चौड़ी वाली इसमें लेस है। अगर आपके में पतली वाली हो ना तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं आगे क्या करना है। अब हमने जो लेस थी ना पूरी निकाल ली है, ऊपर की साइड पतली निकली है और नीचे की साइड थी इस तरीके से चौड़ी वाली लेस। अब देखिए क्या करना है कि इसकी करेंगे हम कटिंग। तो फिर कैंची से इसकी कटिंग कर लेंगे और अपने हिसाब से आप इसकी लंबाई रख सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसकी लेंथ रखी है 18 इंच, यहाँ से 18 इंच की हमने एक स्ट्रिप काट ली है। तो ये बन गया है हमारा माप, माप बन गया है ना। अब इसी के ऊपर हम रख कर और दूसरी लेस काटेंगे। ये देखिए यहाँ से, यहाँ से दूसरी कट कर लेंगे। तो इसी हिसाब से हमें कट करनी है। तो हमें टोटल कट करनी है 6। अगर आपकी लेस पतली है ना, तो मेरी तो चौड़ी लेस थी ना, तो इसमें मतलब चौड़ाई काफ़ी है इसकी लेस की, तो तीन तीन आई है ना, दो पार्ट बनाना है। और अगर आपकी लेस पतली हो ना तो आपको जितनी लेयर उसमें आए लाइन की उतनी आपको कटिंग कर लेना है इसी नाप से। 18 इंच मतलब परफेक्ट साइज रहती है। ये देखिए यहाँ से हमने कटिंग कर ली है। बस आपकी लेस पतली है तो आपको मतलब जितनी आपके पार्ट में आए उतनी लेस आपको कट कर लेनी है। ये देखिए तो टोटल हमने 6 पीस काट लिए हैं। अब देखिए क्या करना है कि मतलब एक पीस में हम लेंगे 3 लेस। ये देखिए 3 हमने निकाल लिए हैं। अब इसको कैसे जॉइंट करना है ये देखिए, या तो आप इसको इस तरीके से जॉइंट कर सकते हैं, ऊपर से रखेंगे और सिलाई लगा देंगे, पलट देंगे। ये देखिए ऊपर से रखेंगे, सिलाई लगा देंगे, पलट देंगे। या तो फिर डायरेक्ट आप ऊपर से ही किनारी से किनारी मिलाते हुए और इसको जॉइंट कर सकते हैं इस तरीके से। देखिए इस तरीके से भी आप जोड़ सकते हैं, मैंने इसी तरीके से जॉइंट किया है। तो इसी तरीके से जॉइंट करके हम बना लेंगे 2 पीस। ये देखिए ऊपर से हमने सिलाई लगा दी है, पता भी नहीं चलेगा आपको कि कहाँ सिलाई लगी है। ये हमारे 2 पार्ट बनकर रेडी हो गए हम। ये देखिए ये उल्टे साइड है, ये सीधे साइड। तो जो भी साइड मतलब कलर वाइज आपको अच्छा लगे वो यूज करना है। तो साड़ी का जो और मतलब पूरी साड़ी ही बची है, दो हमने यहाँ से कट कर ली है इसके लिए अस्तर बनाने के लिए कपड़े, और दो हमने काटी हैं फॉर्म की सीट। इस तरीके से जो रेडीमेड फॉर्म की सीट आती है ना कपड़ों में, वो आप रख लिया करें। ये देखिए और जो राइस बैग आटा बैग की जो प्लास्टिक सीट होती है ना, वो हमने दो काट ली हैं।
अब देखिए क्या करना है, सबसे पहले रखेंगे हम जो अस्तर अस्तर रखा मैंने, उसके ऊपर रखी जो राइस बैग की बोरी और फिर रखी हमने फॉर्म की सीट और अपना मैन फैब्रिक। ये देखिए इस तरीके से हमें लेयर लगानी है। अब चार लेयर हमारी हो गई हैं। अब हम इसमें लगाएंगे पिन।
तो पिन लगाना फ्रेंड्स आपको बहुत ज़रूरी है। पिन लगाने से जब हम इस पर सिलाई करेंगे ना तो हमें बिल्कुल ये सीट है हमारी फोर इधर उधर नहीं खिसकेंगी और आसानी से आप इस पर सिलाई चला सकेंगे। और सिलाई जब चारों साइड सिलाई चल जाएगी ना तो कुछ सिलाइयाँ बीच बीच में भी इस तरीके से चलाएंगे। ये देखिए चारों साइड से चलाई है और चार पांच सिलाई जो जॉइंट थे ना हमारे उसी के ऊपर चलाई है कि अलग से नहीं चलाई मैंने, जो जॉइंट थे उन्हीं के ऊपर चला दिए तो काफ़ी अच्छे से ये पूरी सीट फिक्स हो गई है। ये देखिए जो एक्स्ट्रा था ना उसको इस तरीके से कर देंगे कटिंग। ये देखिए इस तरीके से कटिंग कर देंगे। अगर आपको ये फॉर्म की सीट अवॉइड करनी है तो आप मतलब ऑप्शनल है, लगाना हो तो लगाइए, अगर आपके पास हो तो लगा दीजिए। ये देखिए दो पार्ट हमारे बन गए हैं, दोनों में हमने सिलाइयाँ डाल दी हैं, बीच में भी जहाँ से हमारे लेस के जॉइंट थे ना बस वहीं वहीं डाली हैं। ये देखिए पूरी कितनी सुंदर सी हमारा उभार आ जाता है और ये कपड़े सारे इस तरीके से फिक्स हो जाते हैं, जो लेयर्स थी वो अच्छे से फिक्स हो गई है। आप देखिए आगे क्या करना है। और जो इसी साड़ी के कपड़े में से हमने काटी है दो स्ट्रिप, इसकी चौड़ाई रखी है हमने सात इंच। ये देखिए यहाँ से और इस तरीके से इसको फोल्ड करके और सिलाई लगा देंगे। इसी तरीके से हमने बना ली है दोनों स्ट्रिप। चलिए आपको इसकी लेंथ भी बता देते हैं। ये देखिए यहाँ से इसकी लेंथ है ट्वेंटी टू इंच। तो ट्वेंटी टू इंच की आपको या तो फिर कपड़े से बना लीजिए या फिर आप रेडीमेड भी ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ से इसको करेंगे फोल्ड, इसका हम बीच सेंटर निकाल देंगे और मार्क कर देंगे। ये हमारा निशान हो गया। तो ऐसे ही आपको बेल्ट इसमें लगानी है, जब भी आप लगाएं ऐसे ही लगानी है। तो बीच सेंटर से तीन इंच इधर और तीन इंच इधर, ये देखिए सबसे बढ़िया माप होता है। आप ये एक माप रट लीजिए। ये देखिए इसी तरीके से हम इसका भी बीच सेंटर निकाल लेंगे। मतलब सेंटर ना निकाले तो आप दूसरा जो पार्ट पे निशान लग गए ना उसको हम इसके ऊपर रख देंगे और जो निशान लगा है जस्ट उसी के नीचे ये वाला निशान लगा देंगे और जो तीन इंच पर लगा है उसके नीचे तीन इंच का निशान लगा देंगे। तो दोनों साइड इस तरीके से निशान लगा देना है और बीच में सेंटर का निशान भी लग गया है। अब देखिए अब जो हमने निशान लगाए थे ना तो बीच का सेंटर का छोड़ देना है, जो तीन तीन इंच पर निशान लगाए थे ना उस पर हम रखेंगे बद्धी और इसी तरीके से दूसरे पर भी रखेंगे और लगा देंगे सिलाई। तो इसी तरीके से हमें दोनों पर रख कर और सिलाई लगा देनी है। तो चलिए दोनों पर अब सिलाई चला देते हैं तो हमारी ये दोनों बेल्ट जॉइंट हो जाएंगे।
अब इसी तरीके से हमने दोनों बेल्ट जॉइंट कर ली है। देखिए बहुत ही अच्छे से लग जाती है। अभी हमने ओनली एक सिलाई की है। जब आपकी इसके ऊपर जिप लगेगी ना तो आपकी इस पर तीन तीन चार चार सिलाई आराम से चल जाएंगे। देखिए कितनी सारी अब सिलाइयाँ इस पर लगेंगी अभी। तो इसलिए आपको जब आप जॉइंट करें तो आपको एक सिलाई लगानी है।
तो देखिए इस तरीके से मार्केट में बहुत ही आसानी से हमें जिप मिल जाती है, तो रेडीमेड आप जिप ले सकते हैं। और जिप की सीधी साइड और जो हमारे फैब्रिक की सीधी साइड है ना, आमने सामने रखेंगे। जिप हमें उल्टी साइड से रखना है, इस तरीके से उल्टी साइड रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। और एक हमें लेना है पट्टी, या तो पट्टी को आप सिंगल लगाकर नीचे से डबल फोल्ड करके सिलाई मारेंगे, या तो फिर इसको पहले से ही डबल करना। तो सही मतलब जो तरीका है वो है ऐसे पट्टी को डबल करेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए ऐसे हम इस पर सिलाई लगाएंगे, फिर इसको फोल्ड कर देंगे। ये देखिए जिप के ऊपर से हमें एक पट्टी जॉइंट करनी है। तो ये जो हमारी किनारी है ना, जो हमने लेयर्स लगाई है, सारी इसके अंदर लॉक हो जाएगी। तो जब आप जिप को खोलेंगे ना तो मतलब आसानी से हमारा जो रनर है वो चलेगा और नीचे के जो धागे वगैरह होते हैं ना वो सारे लॉक हो जाएंगे। तो बहुत ही अंदर फिनिशिंग से बन जाता है। तो इस तरीके से इसको पलटेंगे, पट्टी को अंदर साइड पलट देंगे और जो जिप है ना उसके ऊपर से हम एक प्रेस स्टिच लगा देंगे। ये देखिए अब जो हमारी डबल पट्टी लगाई थी ना, इसको हम किनारे पर सिलाई चला देंगे। तो ये हमारा जो किनारी का जो सब मटेरियल है ना वो सब इसी के अंदर ये देखिए लॉक हो गया है। तो इसी तरीके से हमें दोनों साइड से अटैच करना है। तो एक साइड से तो हमारी हो गई है। अब देखिए एक पार्ट पर इस तरीके से अटैच करके इसी के ऊपर रखेंगे हम अपना दूसरा पार्ट। तो दूसरे पार्ट के हम कॉर्नर से कॉर्नर इस तरीके से मिला लेंगे। और देखिए कैसे रखना है इसको, इस तरीके से जो हमने जिप के ऊपर रखी थी ना ऐसे ही इसके ऊपर रखेंगे। तो बस पहले हम जिप को अटैच करेंगे ऊपर से पट्टी को। तो हमने स्लाइड लगा ली है और इस पर भी हमने प्रेस स्टिच लगाकर और पूरी जिप कंप्लीट कर ली है। ये देखिए तो आसान तरीके से हमारी जिप भी लग गई है और इसमें फोल्डिंग वाली अंदर से पट्टी भी लग गई है। ये देखिए पूरी किनारियाँ लॉक हो गई हैं। अब देखिए हमें इसके कॉर्नर कट करने हैं, तो इसकी दो इंच लंबाई और दो इंच चौड़ाई रखनी है। इस तरीके से हमें चारों कॉर्नर पर निशान लगा देना है। तो चारों कॉर्नर पर इस तरीके से निशान लगाते हुए और फिर हम इसको कट कर देंगे। तो अगर आपके छोटे साइज़ का है ना तो आपको मतलब एक से डेढ़ इंच आप इसकी लंबाई चौड़ाई रख सकते हैं। अब इन चारों कॉर्नर की कर लेते हैं कटिंग। तो ये देखिए बिल्कुल सेम साइज़ में आपको इसमें निशान लगाना है और सेम साइज़ की ही आपको इसमें कटिंग करनी है। तो ये देखिए चारों पीसेस निकल आए हैं। अब देखिए क्या करना है कि इसको तीनों साइड से हम लगाएंगे सिलाई, वन टू थ्री। तो तीनों साइड से सिलाई लग गई है। अब इसमें लगाएंगे हम पट्टियाँ, जो किनारी दिख रही है ना हमें, इसको सारे लॉक करेंगे। तो किनारी से इसको ऊपर साइड से हम थोड़ा फोल्ड करेंगे, फिर इसमें लगा देंगे। तो ये देखिए तीनों साइड से हमने पट्टियाँ लगा दी हैं। और पट्टियाँ लगने के बाद जो कॉर्नर है ना हमारे, इस तरीके से इनको मतलब अच्छे से जो मेन फैब्रिक है उसको बीच में रखेंगे और अच्छे से इस तरीके से फ्लैट करते हुए इसमें लगा देंगे सिलाई। तो एक सिलाई लग गई है और इसी तरीके से हम अपना दूसरा कॉर्नर पकड़ेंगे और सिलाई लगा देंगे।
इसी तरीके से हमें दोनों कॉर्नर पर सिलाई लगा देनी है और सिलाई लगाने के बाद और जो पट्टी हमने साइड से लगाई ना, वही पट्टी हम छोटी छोटी काट कर और किनारे से फोल्ड करके हम दोनों साइड पट्टियाँ लगा देंगे। इसी तरीके से ये देखिए पीछे साइड से हमारा फिनिशिंग से सारी किनारी लॉक हो गई हैं। तो जब आप मतलब बैग बनाए ना तो इसी तरीके से आपको ये अंदर साइड से किनारी फोल्ड कर देंगे तो बहुत ही फिनिशिंग से बनता है, धागे से हमारे सारे इसी में बंद हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब इसको हम कर लेते हैं सीधा और दिखाते हैं इसका फाइनल लुक। तो बहुत ही सुंदर बना है और काफ़ी यूजफुल है। ये देखिए मतलब जो साड़ी की लेसें होती हैं ना हमारी, उनका आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर लगता है और अब बहुत ही यूजफुल है। आपको जैसे आप कहीं मार्केट जा रहे हैं तो इसको आप ले जा सकते हैं, या फिर कहीं आप ट्रैवलिंग पे जा रहे हैं तो आप इसको ले जा सकते हैं। काफ़ी यूजफुल है और काफ़ी इसमें सामान भी बन जाता है। जैसे आप मतलब ग्रॉसरी का सामान लेने जा रहे हैं मार्केट तो आप इसको ले जा सकते हैं। तो मतलब बहुत ही यूजफुल लगा, मैं भी इसको यूज करती हूँ। मेरे पास और भी हैं तो बहुत ही मुझे तो जहाँ कहीं भी जाती हूँ ना तो इस तरीके से बैग उठाया, थोड़ा बहुत सामान डाला और अपने चल दिए। तो काफ़ी यूजफुल होते हैं फ्रेंड्स। अगर आपके पास इस तरीके की साड़ी की लेसें रखी ना तो ये वाला आइडिया आप ट्राई कर सकते हैं। तो तो फ्रेंड्स एकदम फ्री का आइडिया है और जो हमारी लेसें निकलती हैं ना साड़ियों की, वो भी बहुत अच्छे से यूज हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स आइडिया कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, अगर पुराने हो तो बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। और इसी तरीके की बहुत सारा न्यू न्यू कंटेंट मेरी चैनल पर डला है, आ, एक बार आप ज़रूर मेरी चैनल पर विजिट करें। तो मेरी चैनल एक और है रीता रियूज स्टूडियो, वहाँ भी आप सब्सक्राइब करें। Thank you.